दोस्तों welcome to thephonegyaan. और आज हम करने वाले हैं एक कीबोर्ड और माउस की Unboxing. ये कॉम्बो आता है Logitech की तरफ से और इसके स्पेशल फीचर की बात करें, जैसा कि आपको पता है आजकल ज़्यादातर लोग पिछले लगभग एक डेढ़ साल से जो है work from home कर रहे हैं और उनको मल्टीपल डिवाइसेस के बीच में कई बार काम करना पड़ता है, जैसे लैपटॉप हो गया, डेस्कटॉप हो गया या टैबलेट हो गया। तो आप इसको जो है तीन मल्टीपल डिवाइसेस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। वो चाहे लैपटॉप भी हो सकती है, डेस्कटॉप भी हो सकता है, मोबाइल फ़ोन भी हो सकता है और टैब भी, टैबलेट भी हो सकता है। और दोनों ही ऑपरेटिंग सिस्टम में काम करता है, वो चाहे विंडोज़ हो या फिर आईओएस। तो इसको फटाफट से अनबॉक्स करते हैं। ओपन करते ही आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे आपका कीबोर्ड और माउस देखने को मिल रहा है। ये है हमारा कीबोर्ड, जैसे कि आप देख सकते हैं डुअल टोन फिनिश में ही आता है, ब्लैक और वाइट में। फिलहाल के लिए इसको हम साइड में रख देते हैं। इसके अलावा बॉक्स में हमें देखने को मिलता है एक ये माउस, ये भी डुअल टोन फिनिश में है। इसको मैं डिटेल में आपको अभी दिखाता हूँ, पहले हम और चीज़ें देख लेते हैं। इसके अलावा हमें आपको एक यूज़र मैनुअल देखने को मिलता है, मल्टीपल लैंग्वेजेस में ये यूज़र मैनुअल है। दोस्तों आपको बॉक्स में देखने को मिलते हैं ये कंटेंट्स। चलिए एक एक करके इनको डिटेल में देखते हैं।
दोस्तों बात
करते हैं इसमें जो कंटेंट हमें मिलता है, सबसे पहले आपको मिलता है कि ये केबल, जो कि एक यूएसबी एक्सटेंशन केबल है। तौर पे अगर आपके डेस्कटॉप में पीछे की तरफ अगर यूएसबी पोर्ट दिया गया है तो आप उसको आगे थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको देखने को मिलेगा एक ये यूनिफाइड रिसीवर। ये नॉर्मल आरएफ कन्वर्टर से थोड़ा अलग होता है। इसको आप अपने किसी भी एक सिस्टम में लगा के, चाहे वो डेस्कटॉप हो या फिर लैपटॉप हो, आप इसको कनेक्ट कर पाएंगे। इसके अलावा हमें देखने को मिलता है इसमें एक ये माउस। माउस की अगर हम बात करें तो चलिए इसको पहले निकाल लेते हैं यहाँ से। सो दोस्तों जैसे कि हम बात करें यहाँ पे इस माउस की, तो इसके माउस का आप अलग से देख सकते हैं यहाँ पे, शायद आप देख पा रहे हो इसका मॉडल नंबर है सेवन ट्वेंटी एम सेवन ट्वेंटी। इसका आप इसको चाहें तो कॉम्बो के अलावा अलग से भी बाय कर सकते हैं। यहाँ आपको देखने को मिलता है ऑन ऑफ स्विच। इसके अलावा आपको यहाँ पे रबर फुट पैड्स देखने को मिल जाते हैं। बात करें इसमें बटन्स की, तो यहाँ पे आपको तीन बटन मिलते हैं, तीन अलग-अलग डिवाइसेस के साथ इसको पेयर करने के लिए, और वन क्लिक से आप तीनों को चेंज कर सकते हैं, डिवाइस वन से टू में और टू से थ्री में। यहाँ आपको एक व्हील देखने को मिलता है, आप इसको एज ए बटन भी, ये फ्री फ्लो व्हील है, आप देख सकते हैं। आप चाहें तो इसको क्लिक बट-, बटन की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, कर सकते हैं यहाँ पे।
आप चाहें तो इसको लेफ्ट और राइट में भी स्क्रॉल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक एलईडी इंडिकेटर देखने को मिलता है। बात करें इसकी बैटरी की तो इसमें आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ आपको एक बैटरी कंपार्टमेंट देखने को मिलता है जिसमें ऑलरेडी एक बैटरी है, डबल ए बैटरी इसमें आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पे एक स्पेस दिया गया है ताकि आप यहाँ पे अपने यूनिफाइड रिसीवर को जो है कैरी कर सके, अगर आप इसको साथ में कहीं कैरी कर रहे हैं तो। चलिए दोस्तों, अब चलते हैं हम अपने कीबोर्ड की तरफ। ये आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पे एक कीबोर्ड देखने को, ये कीबोर्ड देखने को मिलता है, ब्लैक फिनिश में है। यहाँ की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको एक हैंड रेस्ट मिल जाता है जो कि फैब्रिक है। यहाँ पे एक फैब्रिक का इस्तेमाल किया गया है जो काफ़ी सॉफ्ट मटेरियल है। इसके अलावा आपको ये तीन अलग से बटन देखने को मिलते हैं, डिवाइस वन, टू और थ्री के लिए। आप तीन सेकंड के लिए इसको प्रेस करके किसी भी डिवाइस में स्विच कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें इसके पीछे की तरफ, तो पीछे की तरफ आपको यहाँ पे इसका बैटरी कंपार्टमेंट देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको दो ट्रिपल ए बैटरीज ऑलरेडी मिलती हैं, इसको हम निकाल देते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे एडजस्ट करने के लिए कीबोर्ड दो ऑप्शन मिलते हैं, एक फोर और एट जिस पे लिखा गया है। अगर आप कम हाइट चाहते हैं तो इसको यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा हाइट चाहिए तो आप इसको भी यहाँ से खोल सकते हैं। अगर बात करें यहाँ पे इसके ऑन ऑफ स्विच की, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑन ऑफ स्विच आपको देखने को मिल जाता है कीबोर्ड ऑन के लिए, आप यहाँ से इसको ऑन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये तो हो गया इसका फिजिकल ओवरव्यू। अब हम इसको डिवाइस के साथ कनेक्ट करते हैं और फिर मैं दिखाता हूँ इसको आप कैसे यूज़ करेंगे। दोस्तों फर्स्ट अपने लैपटॉप को जो है हम इस यूनिफाइड रिसीवर से कनेक्ट करेंगे।
दोस्तों आप
देख सकते हैं यूनिफाइड रिसीवर लगाने के बाद ये ऑलरेडी कनेक्ट हो चुका है। फर्स्ट डिवाइस को तो आप इससे कनेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा एक सॉफ्टवेयर जो है लॉजिटेक की तरफ से आता है, आप उसको इंस्टॉल करके इसमें दिए गए बटन्स को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। वो भी मैं आपको अगले वीडियो में बताने वाला हूं कि आप इसको कैसे कस्टमाइज़ करेंगे। चलिए दोस्तों, अब लैपटॉप पे कनेक्ट करने के बाद हम इस माउस को कनेक्ट करते हैं अपने आईपैड के साथ और इसके बाद कनेक्ट करेंगे हम कीबोर्ड को। तो इसको कनेक्ट करने के लिए आपको इस बटन को प्रेस करके रखना है दो सेकंड के लिए। आप देख सकते हैं लाइट वन यहाँ पे ब्लिंक कर रही है, तो वो जो कि ऑलरेडी हमारा लैपटॉप है। इसके अलावा हम इसको दोबारा प्रेस करेंगे तो डिवाइस टू आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ब्लिंक कर रहा है। ब्लूटूथ ऑन करना है। ब्लूटूथ सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक डिवाइस शो कर रही है एम सेवन ट्वेंटी ट्रायथलॉन। ये जो है हमारा माउस है, इस पर हम टैप करेंगे।
और ये ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे पेयर हो जाएगा। दोस्तों देखा आपने, यहाँ पे ऑलरेडी जो है ये कनेक्ट हो चुका है। पूरी तरीके से माउस का जो है ये हम यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा चलिए अब चलते हैं दोस्तों, हम कनेक्ट करते हैं अपने कीबोर्ड को। दोस्तों कीबोर्ड को कनेक्ट करने के लिए आपको नंबर टू को प्रेस करना है और ये ब्लिंक होने लगेगा। के एट फिफ्टी शो कर रहा है। इसको अब हम कनेक्ट करेंगे, क्लिक करेंगे इस पर आप देख सकते हैं आपका कीबोर्ड जो है कनेक्ट हो चुका है। अब हम यहाँ पे कोई साइट ओपन करके देख लेते हैं। अब देख सकते हैं बिल्कुल टाइपिंग हो रही है और बिल्कुल भी डिले नहीं है किसी तरीके का। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में टाइप करते हैं, किसी भी तरीके का कोई डिले आपको देखने को नहीं मिलता। तो चलिए ये तो रहा दोस्तों ipad के साथ। अब मैं इसको आपको पेयर करके दिखाता हूँ अपने एंड्रॉयड फ़ोन के साथ। दोस्तों फ़ोन के साथ इसको पेयर करना बहुत ईजी है। सबसे पहले आप हम माउस को कनेक्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे जो है यही जो थर्ड बटन है इसको प्रेस करेंगे। सेकंड नंबर पे हमारा ipad था, अब हम दोबारा इसको प्रेस करेंगे थर्ड नंबर पे। इसको प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पे बस ब्लूटूथ पेयरिंग में सर्च करना है डिवाइस को, न्यू पेयर, और आप देख सकते हैं यहाँ पे माउस आपको शो कर रहा है। इस पर टैप कर दीजिए और आपका माउस जो है इजीली कनेक्ट हो गया। अब आप चाहें तो इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं, किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी लैग नहीं देखने को मिलेगा आपको। चलिए अब हम पेयर करते हैं अपने कीबोर्ड को। यहाँ पे हमने पेयर न्यू डिवाइस पे क्लिक किया। कीबोर्ड में हमें इस थर्ड बटन को प्रेस करके रखना है कुछ सेकंड के लिए। ये पेयरिंग मोड में आ चुका है और उसके बाद देखिए यहाँ पे कीबोर्ड भी आ गया। बहुत इजी है इसको कनेक्ट करना। ये नंबर आपको अब जो है अपने कीबोर्ड पे टाइप करना है और एंटर की प्रेस करनी है। ये लीजिए, बिल्कुल कनेक्ट हो चुका है और आप देख सकते हैं मैं अलग-अलग कीबोर्ड से सारी चीज़ें यूज़ कर पा रहा हूँ। तो दोस्तों ये था M K eight fifty performance Logitech का Unboxing और ओवरव्यू और इसको कैसे सेटअप करना है ये मैंने आपको बताया इस वीडियो में। इसके अलावा अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका प्राइसिंग दिया गया है सेवन थाउजेंड नाइन नाइन्टी फाइव। इसके अलावा अगर इस कीबोर्ड और माउस के बारे में कुछ और आप जानना चाहते हैं या पूछना चाहते हैं, आप अपना क्वेश्चन छोड़ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और इस और आप नए गैजेट्स के वीडियो देखना पसंद करते हैं तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं। Facebook, Twitter और Instagram पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं। इन सभी के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के एंड में दिए गए हैं। मिलते हैं एक अगली वीडियो में एक नए गैजेट के साथ।